नमस्कार अखाड़ा आप देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ सोनल अखाड़ा में आज हम बात करने जा रहे हैं प्रॉपर्टी के रेट्स के बारे में जिना प्रॉपर्टी रेट में इजाफा किसे घाटा और किसे मुनाफ़ा मद्रदेश में साड़े तीन हजार लोकेशन्स पर प्रॉपर्टी के रेट बढ़ा दिये गए हैं जिन जगों के रेट बढ़े हैं उन में भोपाल को छोड़कर 54 जिले शामिल हैं भोपाल में प्रॉपर्टी रेट को लेकर बनी गाइडलाइन को अभी होल्ड पर रखा गया है सवाल ये है कि आखर ऐसा क्यों किया क्या आखर दाम बढ़ने से असली फायदा और नुकसां किसका होने जा रहा है इसी मुद्दे पर विस्तार से बात करेंगे इसके लिए हमारे साथ खास महमान भी जुड रहे हैं उन से इंटरेक्शन कराएंगे लेकिन उससे पहले इ चूटी से रिपोर्ट के जरीए देखिए आखर दाम बढ़ाने से किसको नफा किसको घाटा भूपाल में 243 जगों पर प्रॉपर्टी रेट बढ़ाने को लेकर क्लेक्टर की नई गाइडलाइन पर फिलाल रोग लगा दी गई है इसमें प्रॉपर्टी के रेट में पांस से सो फिस्दी तक बढ़ोत्री का प्रस्त कि उनने कहा कि दाम बढ़ाने से पहले जन्द प्रतिनिधियों से चर्चा जरूरी है विदायक भूपाल दक्षिन पर शेम भगवान दास सबनानी ने भी प्रॉपर्टी की कीमतें नहीं बढ़ाने की मांगी इधर क्रेडाई सद शिभी वित्त्रमंत्री से मिलने भूपाल में मध्यपरदेश के अन्य शेरों की तुलना में अगर यहां प्रापर्टी ज्यादा महंगी है तो उसको लेकर कि यहां का मामला प्रभावित होगा इसलिए मैंने आगर है कि यहां ज्यादा से ज्यादा रजिस्ट्रियां हो तो इसलिए रेट कम हो तो अन्यता लोगों को लगता है कि रजिस्ट्री के दर जादा है तो वो रजिस्ट्री नहीं कराते एक प्रापटी कई जगे बग जाती है वो बाद में जाके रजिस्ट्री होती है चुकि रजिस्ट्री का पैसा बचाने के लिए होल्ड करते और अगर किमत कम होगी तो लगाता लोग ब बेचेंगे तो सरकार को रेवेनियों आएगा तो ऐसी सारी बाते मंय मंतरी जी में परणियों कि मैंद्रिप्रदेश की चोपन जिलों में 3500 लोकेशन पर प्रापर्टी के रेड़ बढ़ा दिये गए हैं क्लेक्टर ने एक लाग बारा हजार लोकेशन्स पर प्रॉपर्टी पर स्टांप यूटी और रेजिस्ट्रेशन चार्ड से सरकार की आमदानी बढ़ाने के लिए प्रस्ताओं भेजे थे। आईए अब आपको बताते हैं कि बड़े जिलो में कितनी प्रॉपर्टी हो जाएगी महगी। किया है यहाइसा काम करना चाहिए था आप यह बता हिए क्या साल में एक भार पहले जो है प्रापर्टी के रेट रिवाइज होते थे कोलेक्टर गाइड लाइन रिवाइस होती अब तो हर छे महीने में तो आखिर छाहती क्या है सरकार सरकार क्या चाहती है लोग जो है मकान बनाने की स्थीते में नहीं रहें क्या चाहती सरकार और यह पिर बिल्कुल जो है खजाना खाली हो गया है तो तरह तरह के उपाय धूंड़े जा रहे हैं बटोरने के भोपाल चले में प्रोपरटी की कीमत बढ़ाने के मामले में गोपाल क्रेडाई की बैठत बुलाकर सुझाओ देंगे। इसके बाद ही यहां कीमति बढ़ाने का फेसला किया जाएगा। गोपाल की जमीन संबंदी कलेक्टर गाइडलाइन के मामले में यह फेसला केंद्री मुल्यांकन समिती ने लिया है। गोपाल में होल बाकी जगे तो बढ़े हैं तीन खास मेहान हमारे साथ जुड़ रहे हैं सबसे पहले उने मुकातिब करा देते हैं। हमारे साथ बीजेपी का पक्ष्रकने के लिए आज जुड़े हूए हैं सचिन वर्मा जी, सचिन जी सुवागत है आपका। हमारे साथ जुड़े हैं अमिच शर्मा जी प्रवक्ता कॉंगरिस अमिच जी आपका भी बहत सुवागत है। और हमारे साथ हैं संजीर सिंग ठाकोर जी जो कोशा अध्यक्षे क्रड़ाई के संजीर जी आपका भी बहुत स्वागत है सचिन जी अभी सात महां पहले तो बढ़ाए थे सर साल में दो-दो बार बढ़ाएंगे इस महेंगाई में बिस्टा करने साम में तीयाई कुम्षे कि अधिकार भी आठाएं ञाधिकर के तहए जुआ है कि बढ़ाना जरूरी है व्यवपढ़ाएं और लिए आपके और में असमें करेंगे कि उसको करना है नहीं करना है कि अपने का ठीक है अधिकार तो है लेकिन करेक्टर गैडलाइन के मुदाविक साल में एक बार अपरेल में जनरली समिक्षा होती है तो तब ठीक है लेकिन ये राजस बढ़ाने के उद्देश से चुकि कई वेलफेर स्कीम चल रही है में लादिव और में अधिकार के इस सक्थाएं है । भॉच UAcolored लादिविकार के फैने संव तो ये वहिक्षा होते हैं थार रही है नियॸबहानादा मुझ थार यte ऐसे उध्न और जब जहां विशन्यतियां जब लगी तो केंड़ी मुल्लाइंकन समीटी ने उसको जो है फ़रिट कर दिया है क्रिडाई की कोशा देख संजीव जी मैं आप से पूछना चाहते हूं कि महंगे जब घर होंगे अभी और प्रॉपर्टी महंगी होगी ऐसे में खरीदार मिलेंगे फिर देखिए ऐसा नहीं है कि जब कुछ चीज महगी होती तो कोई खरीदने वाला नहीं होता लेकिन वाकई में फिर जो आश्याने का सपना है वो हर किसी के लिए पूरा करने लाइक नहीं रहेगा ऐसा आप मानते हैं हिजा Frai देखिए यह हम लोगे देख रहे हैं जो रेल स्थेट सेकेटर रहे है वो एकिति में देखिए बहुत कम व्यापार आफ हैं चलते हैं रेल स्थेट हे और एक और व्यापार आवेश्चता होती है و अपनी फूर्ती इन्हीं व्यापार से करना चाहती है सबस्पड़ाई चैलेज्ज हमारे पास ये है कि ये जो व्यापार हमारा है ये बहुत से लोगों की जरूरते हैं, ये सिर्फ प्रॉफट का व्यापार नहीं है, कि लोगों के हम कोई लग्जरी पूरी कर रहे हो, ये उनका एक बेसिक रिक्वार्मेंट है जो हम पूरी करते ह अगर बाकी चीजों को हम चोड़ भी दें तो भी 17-18 परसेंट का सीधा टेक्स जो है वो पर्चेजर पर लगता है किसी भी वेक्ति को अगर कोई 50 लाग का मगान लेना हो तो आप देखेंगे मोटा मोटी 10 लाग रुपए उसमें यही बढ़ जाता है हमने लाग चीजर पर हरे नंगे उसमें तवाहन शॉर्सक्राजियरा टिक बढ़ते जाएंगे तो इस तरह से लागा कि कर अगर दोलै तो मग व्यक्ति मकान खेटे का नर्यने ले रहा है वो तो नर्य ने हही एक पार्ट है 17-18 परसेंट जो उसको सरकार को देना पड़ता है लेकिन उसका जो गुस्सा है जा उसकी परिशानी है वो हमको जिलनी पड़ रही है हमारे व्यापार पर सीधा असर इसका पड़ेगा हमारा यह कहना है कि हम तो इससे आगे कहना चाहते हैं सरकार को लेकिन बढ़ाने के लिए व्यापार की ब्रभाण दुना नहीं चाहिए हमें यह माणने जाहिए जिससे ले आफ मैं परका का वल्यूम बढ़े जिससे अपका टेक्स कम हो दा लेकिन उस दूर गां में परिए। आरेडी हम काफी व्यापारों में पीछे हैं, बहुत सारे प्रदेश आगे निकल गए हैं, लेकिन हम इस तार के नियम बना बना कर शायद हम और रिग्रेसिव हो रहे हैं, आम जंता को बहुत बड़ी एक मतला इससे बहुत चोट लगने वाली है और हम लोग काफी चिलती थे हैं और हम आप प्रकाश प्रदेश संजीर एक चीज और समझनी है आपने बाकी प्रदेशों की बात की तो क्या देश के बाकी राजों भी इसी तरह क्वार्टर ली या साल में दो भार ऐसे दाम बढ़ते हैं मतलब इसा तो कभी नहीं होता है, बिल्टरों पर भी आरोप ल मेंगाई की अधार पर लेकिन यह बिलकुल नहीं चीज है हमने कैसी प्रदेश में नहीं सुना हमने के दूसरे आउनाइशन से भी बात की है हमने सबसे बात किये तो सब लोगों को यह आश्चर हो रहा है कि इस तरह की बात तो उन्होंने कभी सुनी नहीं कि हर छह मैने हर चार मैने में हमारे रेट बढ़ जाए इससे तो पुरी टेक्स प्लानिंग पुरा रेविन्यू प्लानिंग पुरी कॉस्टिंग प्लानिंग कर करें तो यहां खुद बीजेपी की सरकार हैं वहीं कि कुछ लोगों ने इस पर आपत्ती जता दी और इस पर इसे होल्ड करने की बात कह दी हो भी गया अमिज शर्मा जी और उनकी पार्टी क्या रियक्शन है इस पर आपका सोनक जी मुझे आपकी आवाज सुनाई नहीं दे रही है जै मैं एक बार फेर से कोशिश कर रहे हैं सर आपको जोडने की मैं अपनी टीम से कहूंगी कि दुबारा से आपको कॉल करें तब तक मैं सचिन जी का रुक कर लेती हूं सचिन जी अभी आपने संजीव जी की बात स सूच है यहां झाती है कि दुदा जूचल ने गेफा पर रहे हैं मैं विहस्कर रहे हैं सन्छिव की इन दोिटान की लिए प्लिएष्य मेंूआ है झायन का करने की एस है जी दुदार रहे हैं और उसके को पैच नहीं किया जाया तो गॉर्मेंट का भी तो रेवन्यू लॉस होगा उसके अंदर तो है दोनों के साथ तो सिंक्रोनाइज करना है कि आज के समय के और उसके इसी लिए नहीं दी है उन्होंने भी क्रदाई के जो साथ प्रिस्टेंड उसको सिंट किया है और इस इले उसको होकि गिया गा है है तो हम कहीं करदार और जो है सरकार कहीं झालम केंद संट फ़ेज के ही हिए और हम पीज पटीर समय कि उसको बन मर तक स्टैंड है को भी एक, उसको भी हमें सहीं के बालता हुँ है इसी यह घ्ड़ गोल गिया है कि हम यह सांत में एक उसी प्रोसर्फ में भी प्रेस्टोनल जी लेकिन क्या हुआ जैसे विधायक प्रतनेदियों से आलोग शर्मा जी मिले उन्होंने का कि हमसे तो कम से कम चर्चा कीजे भाई सही बात है उनको भी कॉंफिडेंस में नहीं लिया सचिन जी थोड़ा एक समझना है चीज कि जब कमल जी की सरकार थी तो कमल जी ने 10 प्रतिशत तक गटा गटा दिये थे सर इसी मद्ध प्रदेश में रेट गटाए थे उन्होंने यह कैसे वह पाया अब महंगाई बढ़ रही है और बाकी चीजों का आप हवाला दे रहे हैं तो वह कैसे कर पाए थे अब वह कैसे करता है थे यह उन्हें आप एक जो कमल ना सब्कार ने ने हैं आरे में कपना जी दिए बट अब उन्होंने प्टाएगी अब उन्होंने प्टाएगी पुछ गॉर्मेंट है एक बिजनस का अब मॉटल लेकिया गया थे प्रफरत को ही इंडूस्त्र में कर दि कि वह दिन पर चाप चांपर करते थे एक आफिसर का उनकी एक अब रही एक प्रिप्रिया इक अलग ती और लोग कल्यानकारी राज पागी कर साथ तल रही है हम सब्सक्राइब दूसरे हाथ से जेबे कहली कर रहे हैं इसे कैसे चलेगा सर संजीक जी मैं आओंगी आपके प मद्यप्रदेश में जो कि हर साल समिक्षा होती है क्लेक्टर गाइडलाइन के तैद वही अभी फिर से नवंबर में एक आदेश आया ऐसा लेकिन अभी होल्ड पर है लेकिन इन सब के बीच संजीव जी कह रहे हैं कि वो तो क्वाटरली तक बढ़ने की सुन रहे हैं सचिन जी नहीं कुछ इसी तरफ इशारा किया आपका रियक्षन है कि सोनम जी हम राजनीती से पर्याट के मजभोपाल के आमनागरिक के नाते बात करें तो आप देखेंगे के इन 20 वर्षों में लगातार जिस तरीके से प्रॉपर्टी के दाफ बढ़ाए गए ऐसा प्रतीत लेकिन 20 वर्षी हम मास्टर प्लान का इंतिजार कर रहे हैं और खेतों में कालोनी सर्याम नाग के नीचे बिल्डर हों डबलपर हों और सरकार की नाग के नीचे लोगों को सस्ते दामों में गुम्रा करकर प्लॉट दे दिये जाते हैं उसके बाद विकास के नाम पर जीरो ह मुला कर जिसकी मूल प्रॉपर्टी की कीमत शाष्कियों उसमें चंद होती है लेकिन वो विक्ते विक्ते उसमें लाखों और करोडों रोपे में हो जाती है इस तरह की घटना में समलित कही ना कही नौकरशाई मैं सीधा अरोप लगाऊंगा कही ना कही राजनेतिक तंत्र जिसके सहरे पर सरकार के सहरे पर लाक के नीचे और इस तरह से व्यापारिक इस तरह से धूमापिया अभी होते उनके एक पॉकस से ये अधिकारियों के माद्यम से कलेक्टेट गाइडलाइन लगातार मद्यमदेश की सरकार में बढ़ रही है विकास के नाम पर विक्चित आप पूछिए के मकान कितने लोग लेने आ रहे हैं पुर्धान मंत्री योजना के ताज जो मकान देने थे वो कही ना कही मकान देने की तो बात करी जा रही है लेकिन आज वो मकान ब्यात साइब साड़े चार पाच लाक में पढ़ रहा है तुम किस करीब की बात कर रहे हैं किन योजनाओं को बढ़ाने की बात कर रहे हैं मैं समझता हूँ कि अभी कम से कम तीन साल लगातार कलेक्टेड गाइडलाइन पर रोक लगनी चाहिए धरातल प रुक वाया आप क्या कर रहे हैं सर आपको तो विरोध करना चाहिए विपक्ष में कर रहे हैं किस तरह कर रहे हैं क्या प्लानिंग है इस पर आपने लेकिन क्या किया वही आलोग शर्माईद और बोपाल की जंदा ने इन्हें महापौर चुनाता और सर्व सम्मत्री से इस कलेक्टेड गाइटाइंद अपने बढ़ रही थी उस पर परिशत ने अब आज इठाई कलेक्टर और मुख्यमंत्री को परिशत से प्रस्ताओं पास करकर सरकार के पास जिला कलेक्टर कारेले को भेज दिया गया है जिससे वो मुल्यांकर हुआ लेकिन जनपरती ने भी दुरनाराइंद सिंग उस्ताइन थे बीदेपी के और आरिप अकीन साथ कॉंग्रेस के आज हमारे बीच मौजूद नहीं है उन्होंने इस बात की खिलापत करी सरकार पर सब्सक्राइब करें लेकिन सरकार में भूम आफिया के दम पर बैठे हुए इसमें मनमानी की तरह बढ़ाते गए और महंगाई तरपे-दर बढ़ती गई लेकिन एक आम आदमी की सीमा से उपर होता गया हम ठीक है अमिज जी लेकिन अब मैं दोबारा आपके पास आऊंगी तो पूछूंगी कि क्या रणनीती रहेगी अब कैसे इसे रोकने रोकेंगे आप लोग कैसे विरोध करेंगे सचन जी और उनकी पार्टी का संजीव जी आपने का व्यापार बढ़ाना चाहिए सचन जी अपनी मजबूरी बता रहे हैं कि भाई वो तो हमको हमारे पास अधिकार भी है और हम चूकी राजस तो बढ़ाना है तो कुछ तो करना ही पड़ेगा लेकिन वो चर्चा आप से जरूर करेंगे कह रहे हैं और हो ही रही है क्रडाई से बातचीत लेकिन इस सब के भी को छोड़ दिया जाए तो तो ऐसे में कैसे करेंगे नुकसान तो सीधे तोर पर उन लों को भी होगा जो मकान बना रहे हैं पिलकुल देखिए इक तो मैं यह कहना चाहूंगा कि इस बारे में सरकार हमारी सुनी है और बोपाल में जो रोक लगी है उसका हम स्वागत करते है सरकार हमें इस बार काफी positive दिख रही है कि वो हमसे बात करना चाहती है सबसे बड़ा challenge यह है कि जो सबसे बड़े stakeholder है किसी भी व्यापार में उनसे सरकार की बात नहीं होती है वो हमसे खुल के इस बारे में बात नहीं करते हैं कि आप क्या चाहते हैं क्या है कि हमारे देश म इसमें बहुत सारा टैक्स भी दे रहा है जिससे पुरा प्रदेश चल रहा है तो हमें यूशने की जरूबत हैं कि हमको आप एक पार्टी के रूप में देखें हमें एक इंपॉर्ट पार्टी के रूप में देखें दूसरी बात यह कि दिए पूरे दुनिया में अगर आप जो राज यह शहर यह देश जिनमें ज्यादा व्यापार हो रहा है वो टेक्स कम कर रहे हैं दुबई में जीरो टेक्स पॉलिसी है सिंगापूर में जीरो कॉर्परेट टेक्स जीरो इंकम टेक्स जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनको आप ऐसी जैट बनाते हैं इसलिए बनात तो हमको यह सोचना पड़ेगा कि व्यापार कैसे बढ़ सकता है हम उनको कैसे सिंगल विंडो दे सकते हैं आज हमारे रेल स्टेट में यह इस्तिति है कि हम लोग जगे जगे जैसा शर्मा जी ने कहा बहुत सही बात है कि हमारे प्लान कर पाएंगे कैसे बढ़ पाएंगे हमारे रेला सबसे रिग्रेसिव सिस्टम रेला का पूरे मध्य प्रदेश में उसको लेकर हाइए इतना उसको लेकर हमने मुहीं शड़ी हुई है सब बात को समझ रहे हैं कि रेला के जाथ बहुत चैलेंगे लेकिन सुलूशन जहां हमारे पास बहुत यंग पॉपुलेशन है हमको बहुत इससे डबल ग्रोथ होनी चाहिए हमारी लेकिन जब बिजनस हमें इसी इस बिजनस नहीं होगा बार बार उसे रोका जाएगा तो बिजनस बढ़ने ही पाएंगे मैं बिल्कुल इस बात करता हूं और आज हमारे हमारे एंप में देखेंगे आप तो 6-6% ही इस बिल्कृटी है लेकिन उसमे इतने उप बंद कर लगा दिये गाया है दूसरे रगरी निकायों और दूसरों के कि वह साड़े बारा परसेंट पहुंच गया है लेकिन अल्टिमेटली एक जो ग्रहा जमीन खरीद आज है उसको तो 12% का टेक्स देना पड़ जाए बनाए गया है लेकिन फिल्ट हमारे कि टेक्स अपनाए गए है जो है ज़लों में तक बुलाने के लिए और ज्याद जाद इन्वेस्मेंट मध्रदेश में बुलाने के लिए बहुत कुछ उपाय किये गया है लेकिन वह कित किस तरह विरोध करेंगे कैसे रोकेंगे आप 3 साल साल है तीन महने पर जाने वाले कैसे करें अब गउत संगशेप में जले के लगई सबसके ढाले कियान शोली इसमें उपारण फश्टा भी जाये हिंगेрий समी उपोरण को मिस्तुमें को सिन शाइए किन शा tipo प्रवक्ता का भी सपोर्ट चाहेंगे, हम हर चन्पिरती निदी को आवेधन देंगे, कि वो कम से कम विधान सभा के अंदर, और जिला सरकार में इस बात को उठा सके, कि आपकी जो स्मार्ट सिटी के नाम पर, जो कही ना कहीं दो मेहां लोगों को किया गया, कहीं ना कहीं कलेक्टेट टाइटाइम से मनमाने तरीके से, सचिन जी सारे सवाल आपके लिए हैं, चुकि वक्त मुझे इजादत नहीं दे रहा, लेकिन हाँ, मास्टर प्लान की बात तब तब उठती है, जब जब स्मार्ट सची की बात होती है, अब आप महेंगे घर करने की बात जरूर कह रहे हैं, लेकिन ये भी समझे कि एक तरफ की सरकार है, मध्यप्रदेश में वैसे ही बहुत सारे टेक्स हैं, जो कुछ ज्यादा है देश के बाकी राज्यों के हिजाब से, यहां कुछ कम करने की कोशिश कीजिए, इसी उम्मीद के साथ सभी महमानों का बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद, अखाड़ा में मुझ